बारत अपने केमपेंग का अंटी मुकाबला स्विलंका के साथ खेलने वाला एलीट के मैदान में आज हम आपनों को बताने वाले हैं दोनों टीम के बीच में प्लेइंग 11 जो कि दोनों की कीम के बीच में प्लेइंग 11 अमें खेलती हुई नजर आएगी और 95% कमफर्म है कि य लाइकन का बटन जरू दबाईए तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और हम बात में सबसे पहले फिलंका के उपनिंग से तो फिलंका के जो उपनिंग करते हुए नजर आएंगे उनका नामे कवरारत ने और खुशल परेरा यह दोनों 100% कमफर्म है कि यही दोन फिलंका कोई अच्छी फिनिशिंग टश दे उसके बाद अगर बात करिंगे चार प्रॉपर के बाजों की तो धनजा जी फिलंका की प्लेंग वंडर दे से कोसल रजिता और लसित मलिंगा यह रहने वाले हैं के तरफ से चार प्रॉपर गेर बाज तो जो आप मैंले साट मे लेखने तो इस प्रकार से रहने वारी है फिलंका की प्लेंग प्लेंग यहीं प्लेंग लॉण उदरती हुई नजर आ सकती है और अब हम बात करेंगा इंडिया की बदलाओ हुने की संभावना है क्योंकि इंडिया कॉलिफाइज से विट फाइनस में कर चुका है तो इस थीनों प्लेइर अलए उपनिक करते हुए नजाहेंगे उसके बाद मिजल मजल लागे संप दाख होर्छ चालल पर गेडबाजों की बात के तो मोहमाशनी, यूजोएन चहल और भूनेश्वर कुमार ये रहने वाले हैं के तीन गेडबाज और इसके बाद हमें ऐसा रखता है कि जस्पीर भूमरा को अराम करा के कुल्दी प्यादों को खिला सकते हैं क्योंकि ये अतिम मुकाबला है और इसके बास सेमी फाइनल्स और फाइनल्स के मुकाबले हैं तो इस मोहल में हो सकता है कि जस्पीर भूमरा को और आम दिया जाए इस मैच में और उनके जगह पे हमें कुल्दी व्यादों खिलती हुए नजर आ सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमें दिखने को मिल सकती है प्लेइंगी लवन इंडिया ने तरब से और अगर बात करें तो यही दोनों टीम के बीच में प्लेइंगी लवन हमें खेलती हुए नजर आएगी तो दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी आपको प्लेइंगी लवन है क्रिकेट के नियू अपडेट आपको मिलते रहेंगे तो चलिए दोस्तों इसी वीजिए खर्म करते हैं आपको मिलेंगे हम अगले कोईश के बल और अगले प्लेइग लवन के साथ तो चलिए दोस्तों इसी वीजियो